और यह दखे एक टोक्री हो गया बोरी में भर रहे हैं नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल रमेशराज व्लोग में फिर शेकनी वीडियो में स्वागत हैं तो दोस्तों यह देखें संदीप सुराज यह सब कल्हे आये थे तो हम आज आये हुए हैं लेने के लिए औ or अभी खाना और खा कर आखे और अभी जंगल की तरफ जा रहे हैं अमनों ना शुरज का नाने क्या कंणने जा रहे हैं सुराज जंगल जंगल विछने गोटा विछने जा रहा है सरय जरय पोट दोस्तो नाने आप चलो चलो जंगल में घुमेंगे दोस्तो और जंगल का नजार आप लोग को दिखाएंगे और ले देखिये लेनू अभी आए है अब यहां का रस्ता देखिए इस तरह सुरज आगे आगे जा रहा है अभी अभी अधूर्व काफी तेज है इसलिए देखिये चाता ले लिए हैं तो दोस्तों देखिए यहां पर खलियान बनाते हैं जब धान होता है तब और इधर देखिए ज़्यादा घर नहीं है बस निचे दो तिन्टो है और यह जो देख रहे हैं इधर दो तिन्टो है और इधर देखे चारो तरफ जंगल ही जंगल घर के चारो तरफ जंगल ही जंगल है और इधर देखे पैदल जाने का रस्ता इधर है तो हम लोग सब जाएंगे इसी में अभी उधर आगे सरे बगान और आगे आगे देखे उन लोग चले गई और यह देखे सरै फर बीच के यहां उस तरह सुखने के लिए दे दिया है निकलता है इसको बैचते हैं तो चलिए इशी को बीचने के लिए अभी हम लोग जंगल जा रहे हैं यह देखे माथा में इटा ढोडोके और यहां आवास मिला था तो उसी को बनाए है यह देखे वहां पहले का घर नीचे है और उपर तरफ यहां बनाए है और यह देखे सरेफ और इधर फुरा एकदम बिशके और यहां घांट दिये हैं सुखेगा उसके बाद में इसमें दाना निकाला जाएगा और बजार में ले जाके बेचेंगे और यह देखे बच्चा यहां चल रहे हैं चलिया नीचे उत्रिये और यह देखे सरै का बगान यहां सामने है यहीं से बीच बीच के लाते हैं यह देखे दिब्याग पास जाड एक हम एक ही दोस्तों ना और यह देखिए पी सिसी अहीं तक है और यह देखिए सब हम लोग जा रहां है एक दम और संदीप का नानी तो आगे चले गए है ना यह देखिए रोड यहां का यहां पाइदल चलने का रास्ता है यहां बिना हाथ पकर के जा रहा है देखिए तो दोस्तों संदीप के नानी यह सब पुरा घंडा जंगल में तिधर पूड़ा गया है तो हम लोग इधर ही बिछेंगे हैं तो उधर चलिए उधर बीचेंगे हैं तो उधर चलिए उधर बीचेंगे हैं कि अरे देखिए दोस्तों जित अंदर बाई लेग दे रहा है अरे देखिए देखिए जित अंदर जग रहा है पेल क्यूप और यह देखिए एक टोकी हो गया वह भर राय शुरा जबी और इतना सा बाढ़ लिए है हम लग साब बिच़ाएंगे क्विए सवयुराइब इधर लाज शुराज कर देखिए इधर से बाढ़ रहे हैं इधर सब लारे हैं इकठा कर रहे है उदर सुराज विछ राए और यह देखिए और यह देखिए तोकरी में रखेंगे इस तरह साफ साफ चून के यह दोस्तों दस रुपय केजी दिखता है कि यह घर में बैठे रहने से अच्छा है कि मतलग दो चार रुपया के काम हो जाता है कि हम लोग आगे हैं तूरनने के लिए हां जंगल में और कंदिफिर्षण के नानी के पहले आय सोचिवा आले पर उन से नहीं पेठा हुआ है ta इदर है इसना जंगल में देखे, पुरा जंगल है जंगल, पुरा बगवानी है उच्वाराई का, देखे और उधर देखे, संध्या गोद में कैसे खेल रही है, देखे, दीदी के साथ में, और यह देखे, एक टोक्री हो गया, बोरी में भर रही है, जल्दी जल्दी देखे सुरज अब बोरी में डाल रहा है देखे भरने वाला है उठाव डाले करें आप लोगों को दिखाते हैं दोस्तों बंदर यह देखिए उधर गधा तरफ है तो चलिए वहीं पर चलते हैं और यह देखे जंगल का नजारा इस परकार है और यहां पर देखे दोस्तों यहां पर पोचड़ा करने के लिए सफेद मीटी निकलता है अपना घर का सफाई करने के लिए ले जाते हैं यहां से और इधर देखे नजारा यह देखे यह गेस पाएं पीस में गया हुआ है और यह देखे किस तरह से यहां का खेत है यह सब में धानून लगता है और जब हाथी आते हैं तो यही सब में खाते हैं और देखे दोस्तों यहां पर धेर सारे बंदर हैं यह देखे यह देखे दोस्तों बहुत सारे बंदर यहां जामून का पेड़ है यहां पर खा रहा ह यह देखिए, यह देखिए, कैसे हिला रहा है, यह देखिए, बहुत शारे बंदर, जिस तरह हमारे जंगल में भी बंदर है, उसी तरह यहां भी है, देखिए, सब जा रहा है, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, पेर से उतार रहा है, यह देखिए, यह देखिए, तो दोस्तों, आप लोग को बंदर दिखा दिया है, और फिर आ गए, यहां पर देखिए, और वरी फुरा भर गया, देखिए, तील्ठो बोरी भर आया है, ना, तो चलिए, बोरी को बानते है, और चलेंगे घाराब, तो देखिए, सुराज आगे, आगे जारा है, और हम लोग भी आ रहा है, तो दोस्तों, हम आ रहे हैं, अगे थे, नानी जा गथो, अगे, हा, चलिए, यहां पर आप जलाएंगे थे के सब आ गए, चलिए, अब यहां पर जलाएंगें थे6िनदू इसको अभी आग जलाना पड़ेगा ना उसके बाद दाना निकलेगा देखे इस तरह से उधर सब निकाला हुआ है दाना अब निकालना है है यह सब भी बन जा, अब ये दिखिए इसको भी जल रहा है इस तर्क तर्फ यह पुला जोर से लगा हुआ है शुरज कांख में क्या हो गया है और यह देखिए आग जला दिये यह देखिए अब इसका जो जितना जो यह है ना पंक जैसा सब जल जाएगा और जो दाना है और रह जाएगा इसको इधर उधर करना पड़ेगा यह देखिए और यह देखिए आग पुरा जल गया है एकदम और दोस्तों देखिए पूरा आग जलने के बाद में इस तरह से सफाय हो गया है अब इसका दाना निकलेगा देखिए यहां इस तरह से यह अंदर वाला दाना इसका विक्री होता है बजार ले जाएंगे तो चलिए अब पानी पीते हैं और इधर देखिए सुराज अभी पानी पी रहा है ना सुराज पी लिया पानी ठीक और यह देखिए यहां डेट्चीम पानी है इसको पीते हैं हम पानी पी लिए और इधर देखें आराम कर रहा है इसका सरेफोर का इसका कैसे किलो बिखता है जिदी दोस्तों दोस्तों 10 रुपे डाल बिखता है क्योंकि 10 रुपे तो कोई फायदा नहीं है लेकिन बैठल बेगारी कहां छेचा लिया है तो कौनों वहाँ पकड ने बोला था इसका बिदन हप्राव लिए इसका लिए है तो दोस्तों यह मतलब घर में बैठे रहने से अच्छा है कि दो जो भी पांच-दस किलों होता है उसका तो पचास रुप्या हो जाता है तो चलिए अगर पचास रुप्या होगा तो पांच-छो साबून होगा इसलिए मेनद करना जरूरी है चलिए बहुत ही अच्छा तो तो दोस्तों आज का वीडियो अहीं पेंट करते हैं वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नहीं होंगे सब्सक्राइब कर लिजेगा बाइबाइब कर दो दोस्तों बाइबाइब करना वीडियो में